हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। बच्चों, आप सभी का स्वागत है Inspire Academy Balaghat में। आज हम लोग प्लांट ग्रोथ और डेवलपमेंट में जो हार्मोन्स काम करने वाले हैं उनके बारे में पढ़ने वाले हैं। अर्थात किनके बारे में पढ़ेंगे? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। किसके बारे में? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर के बारे में बारे में पढ़ने वाले हैं बच्चों आज हम लोग। तो आज स्टार्ट करते हैं हम लोग प्लांट हार्मोन। अगर आपने प्लांट ग्रोथ और डेवलपमेंट इसके बारे में हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में जो कंप्लीट किया है उसको नहीं देखा है तो कृपया वहां पर जाके देखिए, क्योंकि इसी से रिलेटेड चीज़ें बच्चों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि ये जो ग्रोथ होती है और डेवलपमेंट होता है इसमें किस तरीके से जो है हार्मोन्स काम करते हैं। ठीक है, तो अगर नहीं देखा है तो जाकर देखिए। और आज हम लोग स्टार्ट करते हैं प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। तो चलिए सबसे पहले इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं बच्चों। प्लांट ग्रोथ हार्मोन की अगर बात करें हम, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? प्लांट ग्रोथ हार्मोन के बारे में। किसके बारे में? Plant growth hormone, plant growth hormone. ठीक है बेटा, तो क्या होगा, प्लांट ग्रोथ हार्मोन की बात करें तो हम लोग टोटल पांच हार्मोन के बारे में पढ़ेंगे। कितने हार्मोन के बारे में पढ़ेंगे बेटा? पांच हार्मोन्स के बारे में पढ़ने वाले हैं हम लोग। सेकेंड, पांच हार्मोन के बारे में पढ़ने वाले हैं। और ये पांच हार्मोन के जो नाम हैं वो हम लोग याद करते हैं किससे? एक ट्रिक है, बहुत ही प्यारी ट्रिक है। इस ट्रिक से आप लोगों को नाम याद रखना है। इसका ट्रिक क्या है? ट्रिक क्या है? ट्रिक, ट्रिक हमको देखना है क्या? अब्बा। हमारे जो अब्बा है, अब्बा मतलब क्या? पापा। अब्बा को क्या बोलना है? अब्बा, अब्बा ईसीजी आ गया। क्या? अब्बा ईसीजी आ गया। इसका मतलब क्या हुआ? ईसीजी क्या होता है बच्चों? अगर हम बात करें ईसीजी की तो ईसीजी एक प्रकार का क्या होता है? कार्डियोग्राफ होता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ है, जिसके द्वारा क्या किया जाता है, जो हमारा हृदय है, हृदय की धड़कनें किस टाइप से काम कर रही है, कब ब्लड का संकुचन, ब्लड का क्या हो रहा है, पंप किया जा रहा है, और किस कब जो ब्लड है वो हृदय में आ रहा है, मतलब संकुचन और शिथिलन ये कब हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसका जो है एक ग्राफ तैयार किया जाता है। उस यंत्र को बोला जाता है बच्चों इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। ठीक है, तो मान लो हमारे अब्बा की कुछ परेशानियां हैं, तो जिसके कारण क्या हुआ, क्या हुआ, डॉक्टर आया हमारे घर में ईसीजी लेके, तो क्या बोलना है, अब्बा ईसीजी आ गया। कौन आ गया? ईसीजी आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, क्या है ये बेटा, इसमें ए से क्या आ जाएगा, जो ए है उससे आ जाएगा क्या, आपको याद रखना है क्या, ए मतलब ऑक्सीन। ए से क्या याद रखना है, ए ऑक्सीन। ठीक है, उसके बाद में, अच्छा एक सेकेंड, थोड़ी गड़बड़ हो गई, इसको देखते हैं, ये क्या है? अब्बा, ये ऐसा, ठीक। ए से क्या हो गया? ऑक्सीन। फिर ये क्या है? A B A, A B A से क्या हो गया? एब्सिसिक एसिड। क्या हो गया? Abscisic acid. तो सेकेंड हार्मोन क्या है बच्चों? एब्सिसिक एसिड है। इसके बाद में ई से क्या हो जाएगा? इथाइलिन। ई से क्या हो जाएगा? इथाइलिन। तो हमारा थर्ड जो हार्मोन है प्लांट ग्रोथ हार्मोन, वो क्या है? इथाइलिन। सी से क्या आ जाएगा? साइटोकाइनिन। सी से क्या है बच्चों? साइटोकाइनिन है, साइटोकाइनिन है। इसके बाद में लास्ट हमारा हार्मोन क्या है? जी मतलब जिब्रेलिन। क्या है? जिब्रेलिन। ठीक है, क्या है? जिब्रेलिन। आ गया। सिर्फ हम लोगों ने क्या किया है, ट्रिक को कंप्लीट करने के लिए लिए हैं, तो इसका कोई मतलब नहीं है। हमको क्या याद रखना है? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर में जो हार्मोन्स, पांच हार्मोन्स हैं, इनके नाम याद रखने का सबसे अच्छा तरीका क्या, क्या बोलना है हमारे, हमको हमारे पापा से? अब्बा ईसीजी आ गया। क्या हो गया? अब्बा ईसीजी आ गया, जिसमें ए से क्या हो गया? ऑक्सीन, ए बी ए का मतलब हो गया एब्सिसिक एसिड। इसके बाद में ईसीजी का क्या हुआ? इथाइलिन, साइटोकाइनिन एंड जिब्रेलिन। ठीक है बच्चों, तो कितने हार्मोन हो गए? कितने हार्मोन हो गए? अगर हम प्लांट ग्रोथ हार्मोन की बात कर रहे हैं, किसकी? प्लांट ग्रोथ हार्मोन की बात कर रहे हैं, तो प्लांट ग्रोथ हार्मोन कितने हो गए बच्चों? पांच। कितने हैं? प्लांट ग्रोथ हार्मोन है पांच, जो कि या तो प्लांट की ग्रोथ को या फिर प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाने का काम करते हैं, या फिर क्या करते हैं, प्लांट की ग्रोथ को रोकने का काम करते हैं। ठीक है बच्चों, कुछ प्लांट क्या होते हैं, कुछ प्लांट्स जो है एक समय के बाद में अपने में से पत्तियां गिराने लगते हैं। जो बहुवर्षीय प्लांट होते हैं वो क्या होते हैं कि कुछ समय के बाद अपने जो पेड़ है उसमें से पत्तियां गिराने लगते हैं, कुछ फल जो है बहुत जल्दी गिर जाते हैं, कुछ लेट गिरते हैं। तो ये इन चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए जो है ये सारे के सारे क्या है, हार्मोन उपयोग किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो I hope कि आपको ये जो है ट्रिक पसंद आई होगी और पांचों हार्मोन के नाम आप याद कर पाओगे। ठीक है, चलिए अब इसके बाद में हम लोग देख रहे हैं जो प्लांट ग्रोथ हार्मोन है हमारे पांच, इनको हम लोगों ने टू कैटेगरीज में डिवाइड किए हैं, दो भागों में डिवाइड किए हैं। इनको हमने कितने भागों में डिवाइड किए हैं? दो भागों में डिवाइड किए हैं इनके फंक्शन के आधार पर। किसके आधार पर बच्चों? फंक्शन के आधार पर इनको हमने क्या कर दिया है, दो भागों में विभाजित कर दिया है। ये दो भाग कौन से कौन से हैं? पहला है ग्रोथ प्रमोटर, मतलब जो ग्रोथ को बढ़ाता है। क्या करेगा? जो ग्रोथ को बढ़ाता है उनको बोला जाता है क्या? ग्रोथ प्रमोटर। ठीक है, तो ऐसे हार्मोन जो ग्रोथ को बढ़ाने में मदद करेंगे उनको बोला जाएगा ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन। और ये क्या है, क्या होंगे? ग्रोथ रेगुलेटर। ग्रोथ क्या हो जाएंगे? रेगुलेटर, या इन्हीं को बोला जाएगा क्या? ग्रोथ इनहिबिटर। क्या बोला जाएगा? ग्रोथ इनहिबिटर। क्या बोला जाएगा इनको? ग्रोथ इनहिबिटर बेटा, है ना। एक सेकेंड, ये क्या है? ग्रोथ इनहिबिटर है, ग्रोथ इनहिबिटर।
ठीक, क्या है ये? ग्रोथ इनहिबिटर है, इनहिबिटर, ठीक है। ऐसी, ऐसे हार्मोन जो क्या कर रहे हैं, ग्रोथ को रोकने का काम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? ग्रोथ को रोकने का काम कर रहे हैं, वो क्या कहलाएंगे? ग्रोथ इनहिबिटर कहलाते हैं, ठीक है। तो ग्रोथ प्रमोटर जो ग्रोथ को बढ़ाने का काम करते हैं वो हार्मोन कौन से कौन से हैं? Auxin, cytokinin and gibberellin. Growth promoter hormone कौन से कौन से हैं बच्चों? ऑक्सिन है, साइटोकाइनिन है एंड जिब्रेलिन है। और अगर हम बात करें किसकी, इथाइलिन की, तो इथाइलिन जो है बेटा ये क्या है, ग्रोथ रेगुलेटर भी है और ग्रोथ प्रमोटर भी है, ये दोनों का काम करता है, ठीक है। ये दोनों काम करता है, ग्रोथ रेगुलेटर का भी काम करता है एंड ग्रोथ प्रमोटर का भी काम करता है। क्लियर है? तो इथाइलिन तो क्या हो गया, दोनों काम कर रहा है। इसके बाद बात करते हैं एब्सिसिक एसिड की, तो ये ग्रोथ प्रमोटर रेगुलेटर के इनहिबिटर के रूप में काम करता है। क्या करता है ये? ग्रोथ को रोकने का काम करता है, ग्रोथ को रोकने का काम करता है कौन? Abscisic acid. क्लियर है? तो क्या हुआ, जो हमने हार्मोन्स पढ़े पांच, पांच हार्मोन को उनके फंक्शन के आधार पर हमने दो भागों में डिवाइड कर दिए। कुछ हार्मोन जो प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाने में मदद कर रहे थे उनको बोला गया क्या, growth promoter, auxin, cytokinin and gibberellin है ग्रोथ प्रमोटर। इसके बाद में जो ग्रोथ को रोकने का काम कर रहे थे उनको क्या बोला गया बच्चों, क्या बोला गया, ग्रो-, ग्रोथ इनहिबिटर, जिसमें हमारा क्या है, एब्सिसिक एसिड भी है और इथाइलिन भी है। इथाइलिन ग्रोथ बढ़ाने का और कम करने का दोनों काम कर रहा है, ठीक है। तो इसको ये दोनों के बीच का काम कर रहा है, इथाइलिन दोनों काम कर रहा है। तो ये दोनों के बीच की एक लिंक के रूप में हम लोग याद रख सकते हैं कि ये दोनों काम कर रहा है। कभी समय आने पर क्या करता है, ये प्रमोटर के रूप में काम करता है, तो कभी इनहिबिटर के रूप में काम करता है। जैसे कि अगर मान लो क्या करना है, प्लांट में क्या आ गया बच्चों, फल आ गए। अब इन फल को क्या करना है, पकाना है। क्या करना है, फल को पकाना है। तो पकाने के लिए कौन काम करेगा, इथाइलिन काम करेगा। पकाने के लिए कौन काम करेगा, इथाइलिन काम करेगा। जो फल पक रहे हैं, हमारे चारों तरफ हम बहुत सारे फल हैं जिनको पकने के बाद हम खाते हैं, कुछ फलों को कच्चे भी खाते हैं, लेकिन कुछ फल ऐसे होते हैं बच्चों जिनको हम पकने के बाद खाते हैं। तो पकते किस वजह से है, इथाइलिन हार्मोन की वजह से पकते हैं। किसकी वजह से पकते हैं, इथाइलिन हार्मोन की वजह से पकते हैं। ये इथाइलिन एक प्रकार की बेटा गैस है ना, ये इथाइलिन क्या है, एक प्रकार की गैस है, गैस के रूप में होती है। जब आम कच्चा होता है तो उसके अंदर जो है टिश्यूज बेटा हार्ड फॉर्म में होते हैं। कैसे होते हैं, हार्ड होते हैं। जब आप कच्चे आम को पकड़ते हैं तो क्या उसको आप दबा सकते हैं क्या, उसके अंदर जूस निकलेगा क्या ऐसे दबाने से? नहीं। लेकिन जैसे ही वो पकता है तो पकने की कंडीशन क्या होती है, अगर उसके अंदर क्या है, बहुत सारा इथाइलिन भरा हुआ है। जैसे ही इथाइलिन क्या होती है, बाहर निकलती है, वैसे ही क्या होने लगते हैं, टिश्यूज जो है वो सॉफ्ट हो जाते हैं। टिश्यूज कैसे हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, जिससे बेटा वो क्या होते हैं, जिससे पकने लगते हैं आम। टिश्यूज सॉफ्ट हो गए, इथाइलिन गैस बाहर निकल गई, इथाइलिन गैस बाहर निकलने के बाद में आम को पकाती है। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्या करता है, प्लांट की ग्रोथ को बढ़ा रहा है, मतलब रोक रहा है, क्योंकि फल पक गए, मतलब प्लांट की ग्रोथ कैसी हो गई, रुक गई। ठीक है, चलिए तो अब बात करते हैं किसकी बेटा, किसकी बात करते हैं अब हम इनके देखेंगे फंक्शन, इनके हम लोग देखेंगे फंक्शन। क्या देखेंगे बेटा, हम देखेंगे इनके फंक्शन, क्रम से इनके फंक्शन देखने वाले हैं, ये क्या काम करते हैं और कैसे काम करते हैं। जैसे हमने इथाइलिन को बोला कि ये दोनों काम करता है, तो देखेंगे इनके फंक्शन में हम लोग कि ये इथाइलिन कौन से कौन से काम को करता है। क्लियर है बच्चों, क्लियर है? तो क्या हम आगे बढ़ें, आगे बढ़ें, इनके फंक्शन के लिए तैयार हो जाइए, इनके हमको फंक्शन देखना है, किसके, ऑक्सीन के। तो चलिए ऑक्सीन के बारे में जानते हैं। किसके बारे में जानते हैं बच्चों, ऑक्सीन के बारे में जानते हैं। ऑक्सीन क्या है, एक ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है। क्या है ये, ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है, ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन। ठीक है बच्चों, क्या है ये, एक ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है। और इसका मतलब क्या होता है, ऑक्सीन, ऑक्सीन जो है, ये जो ऑक्सीन शब्द है बेटा, ये ऑक्सीन शब्द आया है किससे, ऑक्सीन से। किससे आया है, ऑक्सीन शब्द आया है बेटा ऑक्सीन से। ऑक्सीन का मतलब क्या होता है, ये एक ग्रीक भाषा का शब्द है, इसको याद रखना है कि ये क्या है, एक ग्रीक भाषा का शब्द है। किसका शब्द है, ये एक ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है क्या, बढ़ना। जिसका अर्थ क्या होता है, बढ़ना। ठीक है, किसका बढ़ना, प्लांट का बढ़ना। किसका बढ़ना, प्लांट का बढ़ना, प्लांट की वृद्धि। क्या होगी, प्लांट की वृद्धि। तो ऑक्सीन क्या करता है बच्चों, प्लांट की वृद्धि करने में मदद करता है। ठीक है, अब जो है ऑक्सीन को के जो प्रकार है, ऑक्सीन जो है वो दो तरीके से होता है, एक कृत्रिम होता है और एक प्राकृतिक होता है। ऑक्सीन प्लांट से प्राकृतिक रूप से भी प्राप्त होता है, मतलब प्लांट्स में ऑलरेडी पाया भी जाता है, और कुछ ऑक्सीन को क्या करते हैं बेटा, मतलब कृत्रिम रूप से हम लोग संश्लेषित करते हैं। ठीक है, कृत्रिम रूप से संश्लेषित करते हैं और कुछ कैसे होते हैं, प्राकृतिक रूप से ऑलरेडी प्लांट्स में पाए जाते हैं। तो इसी के आधार पर ऑक्सीन को दो भागों में बांट दिया गया है। नेचुरल ऑक्सीन मतलब प्राकृतिक ऑक्सीन, क्या, प्राकृतिक ऑक्सीन, प्राकृतिक ऑक्सीन, प्राकृतिक ऑक्सीन। और दूसरा क्या है बच्चों, सिंथेटिक मतलब संश्लेषित, जो कृत्रिम रूप से बनाया गया ऑक्सीन है उसको बोला जाता है क्या, संश्लेषित ऑक्सीन, संश्लेषित ऑक्सीन। क्लियर है बच्चा, क्लियर है? दो प्रकार के हमने देखे ऑक्सीन को, उनके उत्पत्ति के आधार पर हम लोगों ने दो भागों में बांट दिया है। ठीक है बच्चा, क्या, प्राकृतिक ऑक्सीन एंड संश्लेषित auxin, natural and synthetic auxin. अब नेचुरल ऑक्सीन कौन से कौन से हैं, नेचुरल ऑक्सीन के नाम याद रखना है बच्चा आपको। क्या, पहला है हमारा आई ए ए और दूसरा क्या है? आई बी ए। इनका फुल फॉर्म याद रखना है। ये है इंडोल एसिटिक एसिड। क्या है बेटा? Indole acetic acid, indole acetic acid. और दूसरा है बेटा इंडोल, इंडोल ब्यूटायरिक एसिड। ठीक है बेटा, क्या है? जो नेचुरल ऑक्सिन है, जो नेचुरल ऑक्सिन है वो दो हैं जो ऑलरेडी प्लांट्स में पाए जाते हैं, प्लांट से ही नेचुरल रूप में निकाले जाते हैं, वो क्या है? इंडोल एसिटिक एसिड है एंड इंडोल ब्यूटारिक एसिड है। ठीक है बच्चा, उसके बाद में क्या है? संश्लेषित की बात करें, संश्लेषित की बात करें तो इसमें क्या होगा? एक है क्या? एन ए ए और दूसरा क्या है? टू फोर डी। क्या है? N A A two four D. N N A का फुल फॉर्म है बेटा नेप्थेलिक, नेप्थेलिक, नेप्थेलिक acetic, acetic acid, naphthalic acetic acid. ये जो बेटा नेप्थेलिन है जिसको आप कपड़ों में रखते हैं, कपड़ों की अच्छी खुशबू के लिए, ठीक है, वो नेप्थेलिन है। ठीक है, तो ये क्या है? नेप्थेलिन एसिटिक एसिड एक संश्लेषित क्या है? ग्रोथ हार्मोन है, संश्लेषित ऑक्सीन है, सिंथेटिक ऑक्सीन है कौन? नेप्थेलिन एसिटिक एसिड। ठीक है बच्चा, उसके बाद में सेकेंड क्या है? ये है टू फोर डाई, डाई क्लोरो, एक second, di chloro phenoxy acetic, एक सेकेंड, यहाँ पर फिनॉक्सी एसिटिक एसिड। ठीक है बेटा, इनके नाम याद रखना है आपको। चार ऑक्सीन है, ऑक्सीन के कितने? चार ऑक्सीन के उदाहरण है I A A, I B A, N A A and two four D. जिसमें से बच्चा इनको दो भागों में इनकी उत्पत्ति के आधार पर बांट दिया गया है। ऐसे प्लांट्स मतलब ऐसे ऑक्सीन्स जो नेचुरली प्लांट्स से निकाले गए उनको बोला गया क्या? नेचुरल ऑक्सीन, और जो संश्लेषण किए गए उनको बोला गया क्या? संश्लेषित ऑक्सीन। जो नेचुरली पाए जाते हैं वो कौन से कौन से? इंडोल एसिटिक एसिड है और इंडोल ब्यूटारिक एसिड। और जो बच्चा संश्लेषित किए गए हैं वो कौन से हैं? Naphthalene acid, naphthalic acetic acid and two four di chlorophenoxy acetic acid. ठीक है, क्लियर है? जब इनके नाम आप बार-बार बोलोगे बच्चा तो क्या हो जाएगा, ये आपको याद होने लगेंगे। ठीक है, अगर आप बार-बार बोल रहे हो इनको तो ये याद होने लगेंगे, ये आपको सभी में काम आएगा। ठीक है, क्योंकि इनके बिना तो आप एग्रीकल्चर सोच ही नहीं सकते। ठीक है, तो चलिए इनके नाम याद हो गए। अब देखते हैं इनके ये कहाँ पर पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं। प्रोडक्शन ऑफ ऑक्सीन, किसकी बात कर रहे हैं बेटा हम लोग? प्रोडक्शन ऑफ ऑक्सीन की बात कर रहे हैं कि ऑक्सीन का प्रोडक्शन कहाँ होता है। पहला बेटा जो ऑक्सीन है इसका प्रोडक्शन होता है कहाँ पर? सूट एपेक्स, किस पे? सूट एपेक्स मतलब कि प्ररोह शीर्ष पर। किस पर बच्चा? प्ररोह शीर्ष पर, प्ररोह शीर्ष पर। और दूसरा होता है बेटा कहाँ? रूट एपेक्स, कहाँ पर? रूट एपेक्स, यहाँ पर ये प्रोड्यूस होता है, यहाँ पर ये निकलता है, कहाँ पर? मूल शीर्ष पर, मूल शीर्ष पर। अब जैसा कि बच्चा इसका नाम क्या है? इसका नाम है ऑक्सीन, और ऑक्सीन का अर्थ क्या है? बढ़ना। तो क्या करना है, ये क्या काम करता है बेटा? ये काम करता है, मान लो एक क्या है, स्टेम है, क्या है ये? एक स्टेम है, ये स्टेम मान लो एक स्टेम है, ये बीज अंकुरित हुआ, क्या हुआ? इस बीज का अंकुरण हुआ, इस बीज का क्या हुआ बेटा? अंकुरण हुआ। अंकुरण जब हुआ, जब किस क्या हुआ, इसका अंकुरण हुआ, तो अंकुरण हुआ तो बेटा क्या निकले, क्या हुआ? अंकुरण जब हुआ तो क्या हुआ, ये एक निकला क्या, मूल, और एक निकला क्या, प्ररोह। ठीक है, मूलांकुर और प्रांकुर दो चीजें होती हैं। तो ये प्ररोह निकला किससे? प्रांकुर से। किससे निकला? प्रांकुर से निकला क्या? प्ररोह। और मूलांकुर से क्या निकला बेटा? मूल निकला। ठीक है, मूलांकुर से क्या निकला बेटा? मूल निकला। अब क्या हुआ, जब ये निकलते हैं तो ये धीरे धीरे से क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे। अब बताइए वृद्धि कहाँ से होगी? अगर मान लो, अगर बात हो रही है किसकी, अगर बात हो रही है एक तने की, ये तना है, क्या है ये तना है, और इसके नीचे क्या है बेटा, इस तरीके से रूट है, रूट है। तो रूट का ये वाला भाग, जैसे कि हमने देखा था कि रूट के ये वाले भाग में पाई जाती है क्या, क्या पाई जाती है बेटा, विभज्योतक कोशिकाएं पाई जाती है, मेरिस्टेमेटिक सेल पाई जाती है। क्या होती है? मेरिस्टेमेटिक सेल होती है। अगर यहाँ मेरिस्टेमेटिक सेल होती है बेटा तो ये सेल डिवीजन करेंगी, ये क्या करेंगी, सेल डिवीजन करेंगी, जिससे क्या हो रहा है, रूट अंदर की तरफ बढ़ रही है। वैसे ही यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इस तरीके से क्या है बेटा, यहाँ पर पाई जाती है मेरिस्टेमेटिक सेल। कहाँ पर? सूट के, मतलब जो प्ररोह है, प्ररोह के ऊपर में आपने देखे होंगे छोटी छोटी सी कलियां, कलियों के बीच में छोटी पत्तियां, जब तना ग्रोथ करता है तो ऊपर से उसकी कोशिकाएं बढ़ते हुए चलती हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर पाई जाती हैं क्या, मेरिस्टेमेटिक सेल। क्या पाई जाती है बेटा? मेरिस्टेमेटिक सेल पाई जाती हैं। ये मेरिस्टेमेटिक सेल क्या करती हैं? सेल डिवीजन करती हैं। क्या करती हैं बेटा? सेल डिवीजन करती है, कोशिका विभाजन करती है। क्या करती है? कोशिका का विभाजन करती है। जब कोशिका विभाजित होती है तो इनकी संख्या में वृद्धि होने लगती है, और जब संख्या में वृद्धि होने लगती है तो ये जो सूट या रूट है बेटा, ये क्या होता है? लंबाई में वृद्धि करने लगता है। क्या करता है? लंबाई में वृद्धि करने लगता है। और इसी के काम में आने वाला है कौन? ऑक्सीन। इसी काम को करने वाला है कौन? ऑक्सीन। तो इसीलिए कहा गया है कि जो सूट है, जो सूट है, ये सूट में शीर्ष पर, सूट के मतलब कि तने के शीर्ष पर, किसके? तने के शीर्ष पर किसका निर्माण होता है, किसका प्रोडक्शन होता है बेटा? तो ऑक्सीजन का प्रोडक्शन होता है, मतलब तने के शीर्ष पर ये पाया जाएगा। और दूसरा कहाँ पाया जाएगा? मूल के शीर्ष पर। किसके? मूल या फिर जड़ के शीर्ष पर पाया जाएगा। क्या? जड़ के शीर्ष पर पाया जाएगा आपका ऑक्सीजन हार्मोन। ठीक है, अगर उसमें ऑक्सीजन हार्मोन नहीं है तो कोशिकाएं विभाजन करेंगी नहीं और जो है प्लांट की लंबाई नहीं बढ़ पाएगी। ठीक है, प्लांट का जो तना है, वो जो तना है, तना की ऊपर की कोशिकाएं अगर विभाजित नहीं करेंगी, विभाजित नहीं करेंगी तो क्या नहीं होगा, आगे पौधा बड़ा होगा नहीं, पौधा बड़ा होगा नहीं तो क्या होगा, पौधा आगे कोई भी डेवलपमेंट नहीं करेगा। तो उसके लिए क्या है सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि वहां पर जो है ऑक्सीजन का जो ऑक्सीजन हार्मोन है वो प्रोड्यूस हो रहा है, जो कोशिका विभाजन को प्रेरित कर रहा है, जिसके कारण ये आगे की तरफ बढ़ते हुए चलता है। क्लियर है बच्चा? क्लियर है? तो चलिए, तो हमको क्या देखा हमने कि जो प्रोडक्शन ऑफ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का जो उत्पादन है, ऑक्सीजन का उत्पादन, सॉरी ऑक्सीजन का उत्पादन कहाँ होता है बेटा? तने के शीर्ष पर होगा और मूल के शीर्ष पर होगा। ये दो जगह पर ज्यादा मात्रा में आपको ऑक्सीजन देखने को मिलेगा। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं इसके फंक्शन, इसके देखते हैं हम लोग क्या फंक्शन। ठीक है बेटा, तो इसके कुछ फंक्शन हैं। तो फंक्शन इसका सबसे पहला तो हमने फंक्शन देख लिया क्या, इसका सेल डिवीजन। क्या है बेटा? Cell division. अब क्या होता है, अगर कोई भी सेल है, ये है क्या एक सेल, ये सेल अगर अकेली रह गई, ये डिवीजन नहीं करी, तो क्या ये अपना समूह बना सकती है? क्या ये किसी जीव का निर्माण कर सकती है? ऑब्वियसली नहीं कर पाएगी ना। तो ये क्या करती है, सेल डिवीजन करती है। और ये सेल कौन सी होती है बेटा? ये होती है विभज्योतक कोशिका। ये कौन सी कोशिका कौन सी होती है जो विभाजन करती है पौधों में, वो होती है क्या? विभज्योतक, विभज्योतक कोशिका। क्या होती है बेटा? विभज्योतक कोशिका होती है, है ना, विभज्योतक कोशिका होती है। अब ये विभज्योतक कोशिका क्या करती है? डिवीजन करती है। जब डिवीजन करती है तो एक से दो कोशिकाओं का निर्माण होता है। क्या होता है? जब डिवीजन करती है तो क्या बनती है?
एक से दो कोशिकाओं का निर्माण होता है। दो से फिर कितनी बनेंगी बेटा? चार कोशिकाएं बनेंगी, फिर चार से आठ कोशिकाएं बनेंगी, आठ से सोलह कोशिकाएं बनेंगी। इस तरीके से लगातार कोशिकाएं क्या करते चल रही हैं? वृद्धि करते चल रही हैं। जब कोशिकाएं वृद्धि करते हुए चलेंगी बेटा तो क्या होगा? सेल डिवीजन जब करेगी तो तब जाके क्या होगा? पौधा जो है ग्रोथ करेगा। क्या करेगा? पौधा ग्रोथ करेगा। पौधा ग्रोथ करेगा कैसे? अगर मान लो पहले ये इस तरीके से निकला हुआ है, ये कहाँ से निकल रहा है? कहाँ से निकल रहा है? मिट्टी में से निकल रहा है पौधा। अब मिट्टी से निकल रहा है पौधा, यहाँ पर क्या है? छोटी छोटी सी कलियां हैं, ये छोटी छोटी सी पत्तियां निकली हुई है, छोटी छोटी सी क्या है? पत्तियां निकली। अब यहाँ पर क्या होगा बेटा? यहाँ होगा क्या? सेल डिवीजन होगा। यहाँ क्या होगा? जब यहाँ सेल डिवीजन होगा तो ये तना क्या होगा बेटा? लंबाई में वृद्धि करेगा और यहाँ पर और भी पत्तियां आने लगेंगी। इस तरीके से ये क्या करेगा? लंबाई में वृद्धि करते हुए चलेगा। और किसकी वजह से लंबाई में वृद्धि कर रहा है बेटा? ये सेल डिवीजन की वजह से। और सेल डिवीजन कौन करवा रहा है? तो सेल डिवीजन कौन करवा रहा है? तो सेल डिवीजन करवाने में जो हार्मोन काम कर रहा है बेटा, वो हार्मोन है कौन? ऑक्सिन। तो ऑक्सिन का पहला फंक्शन और सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है बेटा सेल डिवीजन। क्या है? Cell division. ये सेल डिवीजन करके क्या करता है? पौधे की लंबाई की में वृद्धि करने का काम करता है। और केवल और केवल कहाँ पाया जाएगा ये? पौधे के शीर्ष पर, पौधे के प्ररोह शीर्ष पर, मतलब तने के शीर्ष पर और जड़ के शीर्ष पर, केवल दो ही जगह आपको ये देखने को मिल सकता है। ठीक है, चलिए अब देखते हैं बेटा दूसरा काम क्या है? रूटिंग। दूसरा काम क्या है? रूटिंग। सेल डिवीजन मतलब इसका अर्थ क्या हुआ? कोशिका विभाजन। ये क्या करता है? कोशिका विभाजन करने में मदद करता है। कोशिका विभाजन करने में मदद करता है। कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है लिखेंगे तो ज्यादा बेटर होगा। कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। ठीक है, किसको प्रेरित करता है बेटा? कोशिका विभाजन को प्रेरित करता है। ठीक है, सेकंड है रूटिंग, मतलब जड़ का निकलना। क्या बेटा? जड़ का निकलना, जड़ का निकलना। अब ये जड़ का निकलना क्या है? जड़ का निकलना क्या है? तो क्या होता है बेटा, जब मान लो एक प्लांट निकल रहा है, एक प्लांट है ये, मान लो ये किसका प्लांट है? गुलाब का। किसका प्लांट है बेटा? गुलाब का। यहाँ पर क्या है? गुलाब का फूल है। यहाँ पर क्या है? गुलाब का फूल है, गुलाब का फूल है।
गुलाब का फूल है। अब क्या हुआ कि ये जो प्लांट लगा हुआ है घर में, हमारे घर में क्या है, एक ही प्लांट है अभी लगा हुआ, और हमको बनाना है क्या, बागीचा। क्या बनाना है, बागीचा बनाना है। अब बताइए अगर हमको बागीचा बनाना है तो क्या गुलाब का बीज अपने घर में है क्या? नहीं है। तो हमको क्या करना पड़ेगा, उसकी हमको एक कलम काटना पड़ेगा। मान लो हमने क्या किया, यहाँ से एक कलम को काट दिए, यहाँ से क्या किया हमने, कलम को काट दिया, मतलब प्ला-, प्लांट की एक भाग से हमको तने को काट दिया। जब तने को काटा बेटा तो ये कैसा हो गया, जब ये तने को काटा हमने तो ये इस तरीके से होगा, ऐसा होगा। इसमें ना रूट है, बस स्टेम है और क्या है, लीफ है, स्टेम और क्या है, लीफ है। अब क्या होगा, जब इसको हम क्या करेंगे, जब इसको हम क्या करेंगे बेटा, जब इसको हम डालेंगे कहाँ पर, मिट्टी में। कहाँ डालेंगे, मिट्टी में। जब इसको गाड़ा जाएगा, कहाँ गाड़ा जाएगा, जब मिट्टी में गाड़ा जाएगा तो इसमें से क्या निकलने लगती है बेटा, रूट निकलने लगती है। क्या निकलने लगती है, रूट निकलने लगती है। और यहाँ से होने लगता है क्या, अंकुरण। क्या होने लगता है, यहाँ से अंकुरण होने लगता है इसकी पर्व संधियों से, ऐसा ही होता है। तो ये जो रूटिंग हो रही है किसमें, कलम में जो रूटिंग हो रही है, ये रूटिंग भी होती है किसकी वजह से, ऑक्सिन हार्मोन की वजह से। ठीक है, पौधों में रूटिंग करने का काम मतलब पौधे के तने से या प्ररोह से या पत्तियों से जड़ों को निकालने का काम कौन करेगा बेटा, ऑक्सिन। तो इसका एक काम क्या हो गया, कलम से जड़ को निकालना, जड़ निकलने को प्रेरित करना, जड़ निकलने को प्रेरित करना, प्रेरित करना। ठीक है, तो इसको जड़ निकालने में मदद करेगा कौन, इसमें जड़ निकालने के लिए मदद करेगा ऑक्सिन हार्मोन। फिर होता है बेटा नेक्स्ट है हमारा पाइनएप्पल फ्लावरिंग। पाइनएप्पल मतलब होता है अनानास। क्या, अनानास। बेटा अनानास में जो, अनानास एक ऐसा पौधा है जो खुद से फ्लावरिंग नहीं करता। क्या नहीं करता, खुद से फ्लावरिंग नहीं करता, मतलब अपने आप इसमें फूल नहीं आता। ऐसा नहीं होता है कि मान लो ये अब मेरे लायक मौसम आ गया। जैसे कुछ प्लांट क्या होते हैं बेटा, कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो मान लो कि, अ, क्या आया, बहुत ज़्यादा एकदम से धूप आने लगी या सनलाइट बहुत अच्छी पड़ रही है, जैसे बसंत ऋतु में बहुत सारे प्लांट्स फ्लावरिंग करते हैं, तो उनको उस समय में क्या होती है, धूप थोड़ी ज़्यादा मिलती है। जैसे ठंडी की अपेक्षा जो है धूप थोड़ी ज़्यादा मिलने लगती है। जैसे ही उनको धूप ज़्यादा मिली, धीरे धीरे से वो वेट करते हैं, क्या कर रहे हैं वो वेट कर रहे हैं कि हमको क्या मिलेगी, लाइट मिलेगी तो हम क्या करेंगे, फ्लावरिंग करेंगे। तो कुछ प्लांट ऐसे हुए कि जो लाइट का वेट करते हैं, सनलाइट का वेट करते हैं, बहुत सारी सनलाइट जब आएगी तभी हम क्या करने वाले हैं, फ्लावरिंग करने वाले हैं। और कुछ प्लांट क्या होते हैं, जैसे ही बड़े हुए, कभी भी लगाओ, जैसे ही बड़े हुए वो क्या करने लगते हैं, फ्लावरिंग करने लगते हैं। और कुछ प्लांट ऐसे होते हैं बेटा जो फ्लावरिंग ही नहीं कर पाते, उनको वो कंडीशन ही नहीं मिल पाती कि वो फ्लावरिंग कर पके, कर पाए। तो इसीलिए क्या किया जाता है, ऐसे जो प्लांट्स होते हैं उन पर ऑक्सीन का छिड़काव किया जाता है <coughs> जिसके कारण वो क्या करते हैं, फ्लावरिंग कर पाते हैं। और ऐसा ही एक पेड़ है या ऐसा ही एक पादप है, कौन? अनानास का। किसका? अनानास का। तो अनानास में बेटा फूलों का निर्माण, जो फूलों का प्रोडक्शन नहीं हो पाता है, पाइनएप्पल में फ्लावरिंग अपने आप नहीं हो पाती है, तो उसको फ्लावरिंग करवाने के लिए जो है ऑक्सीन हार्मोन का छिड़काव किया जाता है। तो अनानास के फूलों का आना, ये भी किस पे डिपेंड करता है बेटा? ऑक्सीन हार्मोन पर डिपेंड करता है। ठीक है, पहला काम हमको याद रखना है सेल डिवीजन। दूसरा काम क्या हो गया, पौधों के, पौधे के मतलब कलम में क्या करना है, कलम में रूटिंग सिस्टम का निर्माण, मतलब कि कलम में जड़ का आना, ये भी किसकी वजह से हो रहा है, ऑक्सीन हार्मोन की वजह से। पाइनएप्पल में फ्लावरिंग होगी बेटा किसकी वजह से, ऑक्सीन हार्मोन की वजह से। तो पाइनएप्पल में फ्लावरिंग करने का काम कौन करेगा, ऑक्सीन हार्मोन। फिर क्या है, टू फोर डी जो है, क्या है, टू फोर डी जो हमारा हार्मोन है जिसको हमने सिंथेटिक हार्मोन कहा था, ये बेटा जो खरपतवार होते हैं उनको नष्ट करने का काम करता है। क्या करता है, खरपतवार को नष्ट करने का काम करता है। जैसा कि हम देखते हैं क्या होता है, एक, एक गार्डन बनाते हैं। क्या है, एक गार्डन है, इस तरीके से एक गार्डन है, ये एक क्या है, ये गार्डन है। इस गार्डन में क्या है बेटा, छोटी छोटी सी घास लगी हुई है। क्या है, छोटी छोटी सी घास लगी हुई है, बहुत सारी, बहुत सारी क्या है, छोटी छोटी सी घास लगी हुई है। थोड़ा चलिए, यहाँ बहुत सारी क्या है, घास लगी हुई है, क्योंकि हमको बनाना है क्या, गार्डन। क्या बनाना है बेटा, गार्डन बनाना है। और इस गार्डन के लिए हमको क्या चाहिए, बहुत सारी छोटी छोटी सी घास चाहिए, जिसको हम बोलते हैं गार्डन घास। गार्डन घास देखा होगा आप लोगों ने। तो माली क्या करता है, गार्डन की देखरेख करता है, कोई दूसरा कचरा यहाँ पर आना नहीं चाहिए, दूसरा कचरा यहाँ पर आना नहीं चाहिए, जिससे कि जो गार्डन है उसकी शोभा खराब हो सके। ऐसा ही होता है, आसपास की देखरेख करना, फूलों का की देखरेख करना, कोई फूल तोड़ तो नहीं रहा है, पानी सही मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, यही काम करता है माली। तो माली क्या देखता है एक दिन कि ये जो गार्डन बना हुआ था यहाँ पर, क्या है, यहाँ जो गार्डन बना हुआ है, यहाँ गार्डन में कुछ अन अवांछित प्लांट्स आ गए हैं। क्या हो गए हैं, कुछ अवांछित प्लांट्स आ गए हैं इस तरीके से। एक दिन क्या देखा माली ने कि कुछ अवांछित प्लांट्स जो हैं ये यहाँ पर आ चुके हैं। कुछ अवांछित प्लांट क्या हो गए बेटा, इस जो गार्डन वाले पार्ट में कुछ अवांछित प्लांट आ गए हैं, कुछ अवांछित प्लांट आ गए हैं जिसकी इस गार्डन को जरूरत ही नहीं है। गार्डन में तो क्या होना चाहिए, गार्डन घास होना चाहिए, लेकिन ये बहुत सारे क्या आ गए हैं यहाँ पर, दूसरे वाले प्लांट आ गए हैं, दूसरे वाले प्लांट आ गए हैं ये, इस तरीके से क्या आ गए हैं, दूसरे वाले प्लांट आ गए हैं। अब माली क्या करता है, इन प्लांट्स को खत्म करना चाहता है, तो या तो वो क्या करेगा, क्या करेगा, या तो निंदाई कर देगा। अब इतना बड़ा गार्डन हो, मान लो बहुत बड़ा गार्डन है, बहुत बड़े गार्डन में तो क्या नहीं कर सकता वो, निंदाई नहीं कर सकता। तब क्या करेगा वो, तब क्या करेगा वो, करेगा टू फोर डी का छिड़काव। किसका करेगा बेटा, टू फोर डी का छिड़काव करेगा। जब टू फोर डी का छिड़काव किया जाएगा बेटा तो क्या होगा, इनमें जो अवांछित प्लांट है, लेकिन कैसे वाले, द्विबीजपत्री, क्या, द्विबीजपत्री, द्विबीजपत्री पादप को जो है वो नष्ट करने का काम कौन करता है बेटा, टू फोर डी। द्विबीजपत्री पादप को नष्ट करने का काम कौन करेगा, टू फोर डी करेगा। जिससे क्या होगा, चूंकि हमारे जो घास है, जिसको हम गार्डन घास बोल रहे हैं, क्या है, जो हमारी गार्डन घास है, कौन सी घास बेटा, जो हमारी गार्डन घास है, ये गार्डन घास जो है वो होती है एक बीजपत्री, मतलब जितनी भी घास होती है ये सारी की सारी होती है बेटा एक बीजपत्री। क्या होंगी, एक बीजपत्री है, मोनोकॉट है। अब चूंकि ये मोनोकॉट है तो मोनोकॉट को मारने वाला कोई भी हर्बिसाइड या कीटनाशक हम उपयोग नहीं कर सकते, नहीं तो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा घास भी डेड हो जाएगा, मर जाएगा। तो इसलिए क्या किया जाता है, यहाँ पर टू फोर डी का छिड़काव किया जाता है, क्योंकि टू फोर डी जो है जितने भी द्विबीजपत्री पादप है उनको क्या करता है, उनको नष्ट करने का काम करता है। क्या करता है, उनको नष्ट करने का काम करता है। जैसे ही इस गार्डन में हमने क्या किए, छिड़काव किए, किसका हमने छिड़काव कर दिए, किसका, टू फोर डी का छिड़काव कर दिए बेटा, तो ये जो द्विबीजपत्री प्लांट्स है ये कैसे हो जाएंगे, द्विबीजपत्री जो प्लांट्स है वो हो जाएंगे डेड। ये कैसे हो जाएंगे, मर जाएंगे, इनका सेल डिवीजन रुक जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, इनका सेल डिवीजन रुक जाएगा, धीरे धीरे इनकी मेटाबॉलिक रिएक्शन कम हो जाएगी और ये गायब हो जाएंगे। ठीक है, तो गार्डनिंग में माली के द्वारा गार्डन को सुरक्षित रखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, टू फोर डी का उपयोग किया जाता है। तो वही लिखा हुआ है क्या कि टू फोर डी जो है वो हर्बिसाइड के रूप में प्रयोग किया जाता है अवांछित पादपों को गार्डन से हटाने के लिए। किसको, अवांछित पादपों को, अवांछित द्विबीजपत्री पादपों को क्या रखना है बेटा, अवांछित। सेकेंड इसको क्लीन कर देते हैं हम, चलिए ये इनको क्लीन कर देते हैं।
ये क्या करता है? अवांछित द्विबीजपत्री, अवांछित द्विबीजपत्री पादपों को नष्ट करने का काम करता है, नष्ट करता है। ठीक है, तो गार्डन की क्या हो जाती है, इससे सफाई हो जाती है। नेक्स्ट हमारा फंक्शन है एपिकल डोमिनेंसी। इसको बोला जाता है बेटा शीर्ष, क्या बोला जाएगा? शीर्षस्थ प्रधान, शीर्षस्थ, शीर्ष प्राधान्यता। अब ये शीर्ष प्रधान्यता क्या होती है, चलिए इसको समझते हैं। शीर्ष प्राधान्यता, एपिकल डोमिनेंसी क्या है? एपिकल, एक सेकेंड, एपिकल डोमिनेंसी, चलिए देखते हैं apical dominancy. Apical dominancy, apical dominancy या शीर्ष प्राधान्यता की बात करते हैं बेटा हम, शीर्ष प्राधान्यता, शीर्ष प्राधान्यता। चलिए इसमें बात करते हैं, ये क्या है हमारा प्लांट है, प्लांट में क्या है, इसकी स्टेम है, क्या है, स्टेम है, और स्टेम के नीचे क्या है बेटा, रूट है। यहाँ क्या है, रूट है। स्टेम को थोड़ा बना लेते हैं बड़ा। चलिए ये है स्टेम। अब इसमें से क्या हो रही है बेटा, यहाँ से निकल रही है क्या, पत्तियां। क्या निकल रही है बेटा, ये इस तरीके से क्या है, ये पत्तियां निकल रही हैं। कहाँ से निकलेंगी पत्तियां बेटा, ये पत्तियां निकलने वाली हैं कहाँ से, ये पत्तियां निकलने वाली हैं इनकी पर्वसंधियों से। क्या निकलने वाली हैं, पत्तियां निकलने वाली हैं इनकी पर्वसंधियों से। ठीक है, इस तरीके से। अब ये पौधा अभी अभी क्या हुआ है, बड़ा होना, इसको अभी अभी बड़ा होने के लिए बिल्कुल ये अभी बोलना चाहिए ये नौजवान है। कैसा है ये, नहीं नौजवान नहीं, इसको क्या बोलेंगे बेटा, ये बोलेंगे इसका बचपन। क्या है ये, अभी इसके बचपन में है, अभी ये सिर्फ क्या कर रहा है, इसकी शाखाएं नहीं आई हैं, लंबाई में वृद्धि कर रहा है। क्या है ये, अभी इसकी शाखाएं आई नहीं हैं, ये क्या कर रहा है, लगातार लंबाई में वृद्धि करे जा रहा है। क्या कर रहा है, लगातार लंबाई में वृद्धि करे जा रहा है। अब लंबाई में वृद्धि कर रहा है किसके कारण, क्योंकि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है बेटा, यहाँ पर है उसकी ये ये क्या है? इसका शीर्ष है। क्या है बेटा ये? इसका है शीर्ष, ठीक है। शीर्ष की बात करें तो इस शीर्ष में क्या हो रहा है? इस शीर्ष में क्या है? ऑक्सीन। हमने बोला कि ऑक्सीन जो है वो किसके शीर्ष में पाया जाता है? प्ररोह शीर्ष में पाया जाता है। ये ऑक्सीन क्या करना चाहता है? यहाँ पर लगातार क्या कर रहा है? सेल डिवीजन कर रहा है। यहाँ क्या कर रहा है? लगातार सेल डिवीजन कर रहा है, जिससे क्या हो रहा है बेटा? जो है प्लांट लंबाई में ग्रोथ कर रहा है। लंबाई में क्या कर रहा है बेटा? लंबाई में वृद्धि कर रहा है। क्या हुआ? ये जो प्लांट है, ये प्लांट अभी कैसा हुआ है? बच्चा है, अभी अंकुरण हुआ, अंकुरण होने के बाद में क्या हुआ? ये सीधा सीधा बढ़ते हुए चल रहा है। इसमें से केवल क्या निकल रही है? पत्तियां निकल रही हैं और ऊपर की तरफ क्या है? इसका शीर्ष है, प्ररोह शीर्ष है, जिसके कारण क्या हो रहा है? वहां पर विभाजन हो रहा है, विभज्योतक कोशिकाएं हैं, विभाजन होने के कारण वो तना जो है ऊपर की तरफ बढ़ते हुए चल रहा है। लेकिन क्या इसको सिर्फ लंबाई बढ़ाना है क्या? इसको तो क्या करना है? चौड़ाई बढ़ाना है। अब क्या होगा अगर इसको क्या करना है, मान लो कुछ प्लांट्स ऐसे रहते हैं जिनमें हमको क्या करना है, चौड़ाई बढ़ाने का काम करना है। कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जिनकी हमको चौड़ाई बढ़ाना है, तो चौड़ाई अगर बढ़ाना है तो क्या किया जाएगा? यहाँ पर बेटा शीर्षस्थ प्राधान्यता का मतलब है कि अगर चौड़ाई बढ़ाना है हमको, इसमें क्या होती है, शीर्षस्थ प्राधान्यता होती है, मतलब शीर्ष ही आगे बढ़ने की कोशिश करता है। जैसा कि मान लो कोई सेठ है हमारे गांव के, तो वो क्या चाहता है कि सिर्फ मैं ही आगे बढ़ना चाहिए क्योंकि मेरे पास पैसा है। तो वैसे ही ये भी क्या बोलता है, केवल मेरे पास ऑक्सीजन है, मैं इसलिए मैं ही आगे बढ़ूंगा, मैं ही प्रधान हूं यहाँ का। ये ऐसा बोल रहा है कौन? जो प्ररोह शीर्ष है वो वो चाह रहा है कि केवल मैं ही आगे बढ़ूं, बाकी कुछ भी आगे नहीं बढ़ना चाहिए, ना ये इनमें से ब्रांचेस निकलने दे रहा है और ना ही किसी को आगे बढ़ने दे रहा है। केवल और केवल वो खुद ही आगे बढ़ते चल रहा है, ऊपर की तरफ बढ़ते हुए चल रहा है। अब हमको क्या करना है, हमको चाहिए ही नहीं, हमको बिल्कुल नहीं चाहिए कि ये पौधा क्या हो, लंबाई में वृद्धि करे। हमको बिल्कुल नहीं चाहिए कि ये पौधा लंबाई में वृद्धि करे, हमको चाहिए कि ये चौड़ाई में वृद्धि करे, ये जगह घेरे, हमको ज्यादा से ज्यादा पत्तियां प्राप्त हो। जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पर आपको कम पत्तियां देखने को मिलेगी, सीधा सीधा जा रहा है। लेकिन अगर हमको बहुत सारी पत्तियां चाहिए और बहुत सारा हमको चौड़ा पार्ट चाहिए तो फिर क्या करें हम, ये तो बढ़ने ही नहीं दे रहा है आगे। जो पार्श्व कलिकाएं हैं, यहाँ से जो पार्श्व कलिकाएं निकलना चाहिए था, इन पार्श्व कलिकाओं को तो ये आगे बढ़ने ही नहीं दे रहा, इन पार्श्व कलिकाओं को ये आगे बढ़ने ही नहीं दे रहा है। अब क्या करें, तो क्या किया जाता है बेटा, अगर हमने इस वाले भाग को, किस वाले भाग को, ये जो प्ररोह शीर्ष वाला भाग है, यहां से हम अगर इसको कटिंग कर दें, क्या कर दें, यहां से अगर हम इसको कटिंग कर दे, जैसे ही हमने इसको यहाँ कटिंग किया तो जो ऑक्सीजन यहाँ पर बहुत ज्यादा मात्रा में हो रहा था, जो सेल डिवीजन करके उसको बढ़ाना चाह रहा था, वो अब कैसा हो जाएगा, अब वो क्या करेगा, विभाजन कर नहीं पाएगा तो शीर्ष बढ़ नहीं पाएगा। अब जब शीर्ष नहीं बढ़ेगा तो फिर क्या बढ़ेंगी, ये पार्श्व शाखाएं बढ़ते हुए चलेंगी। क्या होंगी बेटा, ये पार्श्व जो शाखाएं हैं ये बढ़ते हुए चलेंगी। यहाँ से पत्तियों के किनारे से क्या निकलने लगेंगी, कलियां निकलेंगी, और यही कलियां क्या करेंगी, ये कलियां क्या करेंगी, क्या करेंगी बेटा, इस तरीके से ये प्लांट था, इसमें से कलियां निकल रही हैं, ये इस तरीके से पार्श्व, ये अभी भी कैसा है, ये छोटा है, इसमें से बस क्या निकल रही हैं, इस तरीके से कलियां निकल रही हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, इसकी चौड़ाई बढ़ते हुए चल रही है। जैसे कि, जैसे कि अगर हमको क्या करना है, हाँ ये जो एपिकल डोमिनेंसी, इसका मतलब क्या हुआ, शीर्ष प्रधानता, मतलब ये अगर जब तक शीर्ष इसमें है, जब तक शीर्ष पादप में है, जब तक शीर्ष पादप में है, पादप में है, तब तक क्या नहीं करता, तब तक यह पार्श्व शाखाओं में वृद्धि को रोकता है। क्या करता है, पार्श्व शाखाओं में वृद्धि को रोकता है बेटा, है ना। एक सेकेंड, हाँ, पार्श्व शाखाओं में क्या करता है ये, पार्श्व शाखाओं में वृद्धि को रोकता है, वृद्धि को रोकता है। जैसे कि गांव का जो मुखिया प्रधान होता है, जो सेठ जी होते हैं, गांव के मुनीम जी होते हैं, ये क्या चाहते हैं कि हम सिर्फ तरक्की करें, बाकी कोई ना करे। तो ये भी कम नहीं है, ये भी क्या है, अपने आप को प्रधान समझ रहा है यहाँ का, वो बोल रहा है मैं सिर्फ मैं वृद्धि करूंगा, इसके अलावा कोई वृद्धि नहीं कर सकता। अब जैसे ही उसको काट के फेंके तो बाकी जो छोटी सी कलियां थी जो वृद्धि नहीं कर पा रही थी वो वृद्धि करने लगी। तो इसलिए इसको शीर्षस्थ प्रधान्यता बोला गया है। जो ऑक्सिन हार्मोन है वो शीर्षस्थ प्रधान्यता दर्शाता है, क्योंकि ये कहाँ पर पाया जाता है, शीर्ष पर पाया जाता है। जब तक ये शीर्ष पर है तब तक ये बाकी शाखाओं को बढ़ने नहीं देता, इसलिए इसको बोला गया है कि ये शीर्षस्थ प्रधान्यता दर्शाता है। ठीक है बेटा, अब इसका एग्जाम्पल याद रखना है क्या, इसके एग्जाम्पल आपको याद रखना है कि क्या एग्जाम्पल, इनका उपयोग कहाँ किया जाता है, किसका उपयोग, जो शीर्षस्थ प्रधान्यता है इसको खत्म करने का काम या फिर इसको हमको हटाने की जरूरत कहाँ पड़ती है। तो अगर मान लो कोई चाय की खेती करना चाहता है, किसकी, चाय की खेती। पूर्वी भारत में बेटा बहुत सारी चाय की खेती होती है। अब चाय की खेती अगर करना है तो चाय की हमको क्या चाहिए, केवल पत्तियां की जरूरत है, हमको उसके तने से तो कोई लेना देना ही नहीं है। तो क्या होता है, पत्तियां क्या करती हैं बेटा? पत्तियां संख्या ज्यादा होना चाहिए, पत्तियों की संख्या क्या होना चाहिए बेटा? ज्यादा होना चाहिए। तो ऐसे कंडीशन में क्या करना पड़ता है, हमको उसका लंबाई नहीं बढ़ाना है, हमको उसकी चौड़ाई बढ़ाना है, बहुत सारी पत्तियां चाहिए। तो इस कंडीशन में क्या किया जाता है, उसके शीर्ष को काट दिया जाता है, इसके शीर्ष को काट दिया जाता है, जिससे बहुत सारी ब्रांचेस यहाँ से निकलने लगती है, यहाँ से बहुत सारी ब्रांचेस निकलने लगेंगी, जिससे चाय का पौधा जो है वो चौड़ा होते हुए चलता है और हमको बहुत सारी पत्तियां उसकी मिलती जाती हैं। क्लियर है? तो चाय की खेती करने में उपयोग किया जाता है और गार्डन की, उद्यान, उद्यान की बाड़ बनाने में, बाड़, बाड़ बनाने में, उद्यान की बाड़ बनाने में मतलब हमने अभी जो देखा था, हाँ, ये जो है एक उद्यान है, इसके चारों तरफ बेटा बाड़ पाई जाती है, ये बाड़ है, यहाँ पर छोटे-छोटे से पौधे पाए जाते हैं, यहाँ पर छोटे-छोटे से पौधे पाए जाते हैं। इन छोटे-छोटे पौधों की माली द्वारा कटिंग की जाती है। आपने देखे होंगे कई जगह पर, कई जगह पर आपने देखे होंगे कि पौधे के जो जहाँ पर गार्डन होता है, गार्डन के किनारे में छोटे-छोटे से ग्रीन कलर के प्लांट लगे होते हैं, जिसकी कटिंग की जाती है, ऊपर से साइड से उसको एक शेप दिया जाता है ताकि ये क्या कर सके, एक तो, एक तो सुंदर दिखे और दूसरी चीज क्या कर रहे हैं, एक बाड़ बनाने का काम कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर सके गार्डन को, इसलिए, ठीक है। तो वो प्लांट्स की क्या चाहिए, ऊंचाई नहीं चाहिए हमको, सुंदर दिखना चाहिए, उसकी चौड़ाई बढ़ाना है ताकि वो एक घना आवरण बना सके। <coughs> गार्डन के चारों तरफ क्या कर सके बेटा, एक घना आवरण बना सके, इसकी जरूरत है। इसलिए उनमें भी क्या किया जाता है, उनमें भी क्या किया जाता है बेटा, उनमें भी क्या किया जाता है, इनकी शीर्ष प्राधान्यता को खत्म करके क्या किया जाता है, पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि की जाती है। तो शीर्ष प्राधान्यता किसकी वजह से होती है, तो ऑक्सिन की वजह से होती है, याद रखना है। शीर्ष प्राधान्यता को खत्म करके क्या किया जा सकता है, चाय की खेती और उद्यान की बाड़ें बनाई जा सकती हैं। तो ये हुआ हमारा क्या, एपिकल डोमिनेंसी। इसके बाद में है बेटा लीफ एंड फ्रूट प्रिवेंशन। क्या है, leaf and fruit, fruit prevention. इसमें क्या होगा, जो पत्तियां हैं, पत्तियां एक समय के बाद में गिरती हैं, पत्तियां क्या होती हैं, एक समय के बाद में गिरती हैं और फल, फल भी क्या होते हैं, एक समय के बाद में गिर जाते हैं। तो ये क्या करते हैं, पत्ती एवं फलों, पत्ती एवं फलों के लिए क्या करते हैं कि पत्ती और फल, हाँ लेकिन कैसी पत्तियां, ये याद रखना है आपको, नई पत्तियां, किसकी, नई पत्तियों एवं फलों की के क्या करना है आपको, के गिरने को रोकता है।
ये पत्ती और फलों को क्या करता है, गिरने से रोकता है। अगर नई पत्तियां हैं बेटा, क्या होता है कि कुछ फल ऐसे होते हैं, हम बोलते हैं कि इनकी जो, अ, इनकी जो डंठल है जिससे ये पौधा जो फल लगा हुआ है ये जो है कमजोर था, इसलिए क्या हो गया, ये फल टूट टूट के गिरने लगे। अभी जैसे आम है, जरा सी हवा चली तो आम क्या होने लगते हैं, बहुत सारे जो कच्चे ही आम रहते हैं, छोटे छोटे से आम रहते हैं, अभी अपनी शुरुआती अवस्था में रहते हैं और गिरने लगते हैं। ऐसे में तो क्या होगा, हमको उसका उत्पादन ही नहीं मिलेगा। तो इसलिए क्या किया जाता है, ऑक्सीन का छिड़काव किया जाता है, जिसके कारण क्या होगा बेटा, जो पत्तियां और फल गिरने वाले थे वो पत्तियां और फल को गिरने से रोक देगा। कौन कौन रोक देगा, ऑक्सीन रोक देगा। और जो फल और जो फल जो है और पत्तियां परिपक्व हो चुकी हैं, जो फल एवं पत्तियां, जो फल एवं पत्तियां जो है वो परिपक्व हो चुकी हैं, उनको गिराने में मदद करता है। फल एवं पत्तियां परिपक्व होने पर विलगन में मदद करता है। विलगन मतलब होता है गिराना, अलग करना। तो विलगन में भी मदद करता है कौन, विलगन में भी मदद करता है ऑक्सिन हार्मोन। ठीक है, क्रम से याद रखना है आपको। सबसे पहले सेल डिवीजन करता है, दूसरा क्या क्या होता है, रूटिंग का, जड़ निकालने में मदद करता है। तीसरा काम क्या कर लिया उसने, तीसरा काम क्या किया उसने, किया पाइनएप्पल की फ्लावरिंग करना। किसकी, पाइनएप्पल में फ्लावरिंग करना। फिर क्या, जो घास है, गार्डन घास होती है, गार्डन घास में जो द्विबीजपत्री प्लांट्स अवांछित रूप से आ गए हैं उनको नष्ट करने का काम करता है। उसके बाद में उसने क्या किया, एपिकल डोमिनेंसी, ऑक्सीन की वजह से क्या हो रही है, जो एपिकल डोमिनेंसी शीर्ष प्रधानता थी उसको खत्म करने की करने में भी सहायता मिलती है, क्योंकि उसको काट दिया जाए तो पार्श्व शाखाएं बढ़ने लगती हैं। ये क्या करता है, लीफ और फ्रूट को प्रिवेंट करने का काम करता है। जब शुरुआती अवस्था में रहते हैं लीफ और पत्तियां, तो ये गिर ना जाए इसलिए क्या किया जाता है, ऑक्सीजन का छिड़काव किया जाता है, जिससे लंबे समय तक पौधे से लगे रहे और इसका हमको पर्याप्त उत्पादन हो सके। फिर क्या करता है बेटा, इनहिबिट टोमेटो पार्थेनोकार्पी। क्या करता है, इनहिबिट टोमेटो पार्थेनोकार्पी, मतलब टमाटर में अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। किसमें, टमाटर में अनिषेक जनित फलन, अनिषेक, अनिषेक फलन, अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। ठीक है बेटा, क्या करता है, टमाटर में अनु अनिषेक फलन को प्रेरित करता है, मतलब बिना निषेचन के टमाटर फल सके, जिससे हमको टमाटर का जल्दी उत्पादन हो सके, इसमें भी मदद करता है कौन, ऑक्सीन। ये ऑक्सीन क्या करेगा, टमाटर पर जब छिड़काव किया जाएगा इसका बेटा, तो ये क्या होगा, जल्दी से टमाटर को बिना निषेचन किए, मतलब फूल आया, फूल अगर क्या करेगा, निषेचन का टाइम लेगा, तो निषेचन में तो बहुत लंबी प्रोसेस हो जाती है, फिर उसको तो बहुत टाइम लग जाएगा, बहुत टाइम लग जाएगा ना, तो फिर ऐसे में क्या होगा, जब बहुत टाइम लग जाएगा तो उस टाइम को कम करने के लिए निषेचन को रोका जाता है। तो अनिषेक, जब निषेचन नहीं होता है फिर भी फल का निर्माण हो जाए तो वो क्या कहलाता है, अनिषेक जनित फल कहलाता है। तो ऑक्सिन क्या करता है, टमाटर में अनिषेक फलन को प्रेरित करता है। किसमें, टमाटर में अनिषेक फलन को प्रेरित करता है कौन, ऑक्सिन। फिर क्या है बेटा, लास्ट है आपका जाइलम डिफरेंशिएशन। जाइलम जो है, जाइलम हमारा संवहन ऊतक, हमारे पौधों का संवहन ऊतक है जाइलम। तो जाइलम के विभेदन में मदद करता है, जाइलम के विभेदन में मदद करता है, मतलब विभेदन को क्या कर रहा है, ये नियंत्रित कर रहा है। क्या करता है बेटा, ये जाइलम के विभेदन को नियंत्रित करता है। ठीक है, ठीक है। तो मुख्य काम क्या हुआ इसका, सेल डिवीजन हो गया, रूटिंग करना हो गया, पाइनएप्पल में फ्लावरिंग करना, अवांछित द्विबीजपत्री पादपों को गार्डन घास से अलग करना जिससे कि एक लॉन का निर्माण किया जा सके। इसके बाद में क्या किया इन्होंने, पत्ती और फलों को गिरने से बचाया, शीर्षस्थ प्रधानता में काम आता है ताकि इससे क्या कर सके हम, एक चाय का खेत जो है अच्छा खेत तैयार कर सके और एक अच्छी बाड़ तैयार कर सके। लॉन वगैरह में आपको देखने को मिलेंगे सुंदर सुंदर सी बाड़े, ठीक है। उसके बाद में टोमेटो में पार्थेनोकार्पी को प्रेरित करता है और जाइलम के विभेदन को प्रेरित करता है। इस तरीके से क्या हुआ, ऑक्सीजन के जो फंक्शन थे बेटा, कितने फंक्शन देखा हम लोगों ने, one two three four five six seven eight, eight function होते हैं किसके, ऑक्सीजन के। तो एट फंक्शन आपको क्रम से याद रखना है। आप जब बार बार इसको पढ़ेंगे, सेल डिवीजन करना, रूटिंग करना, pineapple flowering, two four D herbicides, apical dominancy, leaf and fruit prevention, inhibit tomato parthenocarpy and xylem differentiation. तो जब ऐसा आप पढ़ेंगे तो क्या होगा, धीरे धीरे से आपको याद होने लगेगा। ठीक है, I hope कि आपको ऑक्सीन वाला जो पार्ट था, क्या ऑक्सीन जो था, ऑक्सीन क्या फंक्शन करता है और ऑक्सीन के क्या मतलब कि ये कितने प्रकार के होते हैं, कितने भागों में बांटा गया है, मतलब ऑल ओवर क्या देखा जाए ऑक्सीन हार्मोन आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक है बेटा, अगर आपको ऑक्सीन हार्मोन क्लियर हो चुका है तो हम बढ़ते हैं नेक्स्ट हार्मोन की तरफ। और नेक्स्ट हार्मोन हमारा क्या है बेटा, नेक्स्ट है हार्मोन हमारा क्या, साइटोकाइनिन। क्या है बेटा, नेक्स्ट हार्मोन हमारा है क्या, साइटोकाइनिन हार्मोन। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग किसकी तरफ, साइटोकाइनिन की तरफ बढ़ते हैं। किसकी तरफ बढ़ते हैं, साइटोकाइनिन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन की बात करें बेटा तो जो प्रोडक्ट, इसका साइटोकाइनिन का प्रोडक्शन है कहाँ पर होता है, साइटोकाइनिन के प्रोडक्शन की बात करें, जैसे ऑक्सीजन का प्रोडक्शन कहाँ हो रहा था, ज्यादातर आपको मिल रहा था कहाँ पर, सूट एपेक्स पे और रूट एपेक्स पे, मतलब हमेशा ये शीर्ष पर पाया जा रहा था, इसलिए तो बोला गया कि ये शीर्षस्थ प्राधान्यता दर्शाता है। अब साइटोकाइनिन की बात करें तो साइटोकाइनिन कहाँ पर पाया जाता है, ये सूट एपेक्स पे पाया जाता है, मतलब प्ररोह शीर्ष पर। कहाँ पर पाया जाता है बेटा ये? प्ररोह शीर्ष पर पाया जाता है। प्ररोह शीर्ष के बाद ये यंग जो पत्तियां होती हैं, युवा पत्तियों की ग्रोथ, युवा पत्तियों में पाया जाता है ग्रोथ के समय में, जब पत्तियां ग्रोथ करती होती हैं। लेटरल ब्लड ग्रोथ, जब क्या होगा, पार्श्व, पार्श्व कलिकाएं वृद्धि करती हैं, वहां पर पाया जाता है। पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि में इनका उत्पादन होता है, पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि के समय। और क्या, यंग फ्रूट ग्रोथ क्या करता है ये, जो आपके युवा फल है, युवा फल हैं, उनकी वृद्धि करने का काम करता है। ये क्या करता है, वृद्धि करता है। ठीक है, कहाँ पाया जाता है तो आपको याद रखना है कहाँ पर, सूट एपेक्स में, युवा पत्ती में, पार्श्व कलिकाओं में और युवा फल, जो नया नया फल बना है अभी, उसमें आपको देखने को मिलेगा क्या, साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन जो शब्द है, साइटोकाइनिन जो शब्द है बेटा, ये साइटोकाइनिन शब्द की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? साइटोकाइनिन शब्द की बात हो रही है। तो ये जो साइटोकाइनिन शब्द है ये साइटोकाइनेसिस से लिया गया है। किससे लिया गया है? साइटोकाइनेसिस से लिया गया है। साइटोकाइनेसिस, इस साइटोकाइनेसिस का अर्थ होता, होता है बेटा क्या, कोशिका विभाजन। क्या होता है? कोशिका विभाजन होता है इस साइटोकाइनेसिस का अर्थ। मतलब क्या हुआ कि शरीर का, मतलब पादप शरीर का कोई भी अंग अगर ग्रोथ करना चाहता है, कोई भी अंग, ऑक्सिन में हमने देखे थे वो भी सेल डिवीजन कर रहा था, लेकिन क्या कर रहा था, केवल तने की लंबाई बढ़ाने में और जड़ की लंबाई बढ़ाने में ही क्या कर रहा था, सेल डिवीजन कर रहा था बेटा। लेकिन जो साइटोकाइनेसिस है बेटा, साइटोकाइनेसिस कोई भी पौधा अगर वृद्धि करना चाहता है, पौधे का कोई भी भाग वृद्धि करना चाहता हो, वहां पर कौन सा हार्मोन पाया जाता है? साइटोकाइनिन हार्मोन पाया जाता है। ठीक है, साइटोकाइनिन हार्मोन पाया जाता है। तो साइटोकाइनिन का मुख्य कार्य ही है क्या, सेल डिवीजन करना। इसीलिए ये उस जगह पर पाया जाता है जहां पर सेल डिवीजन लगातार होते जाता है, क्योंकि अगर प्ररोह शीर्ष को बढ़ाना है तो भी वहां पर सेल डिवीजन जरूरी है। अगर पत्ती का निर्माण करना है, एक छोटी पत्ती है, क्या है ये, छोटी पत्ती है, इसको उसके जो मिनिमम, जो उसका मैक्सिमम साइज है, जो उसका एक्चुअल साइज है, उसके तक हमको बड़ा करना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सेल डिवीजन करना पड़ेगा। और इस सेल डिवीजन को कौन करता है, साइटोकाइनेसिस हार्मोन करता है। ठीक है, तो साइटोकाइनेसिस हार्मोन लीफ की ग्रोथ में भी मदद करता है, मतलब जो यंग लीफ होती है उसमें भी पाया जाता है। पार्श्व कलिकाएं, उनको भी वृद्धि करने के लिए सेल डिवीजन करना जरूरी है, इसीलिए क्या होता है, इनमें भी सेल डिवीजन होता है। इसके बाद में बात करते हैं हम किसकी, इसके बाद में बात करते हैं हम कि ये जो फ्रूट होता है, जो नया नया फल अभी बन रहा है, तो उस फल को बड़ा करना है। उस फल को बड़ा करने में भी कौन काम करता है? साइटोकाइनिन, क्योंकि उसको भी सेल डिवीजन की जरूरत है। तो जहां पर भी सेल डिवीजन होना होगा बेटा, वहां पर क्या होगा? साइटोकाइनिन होगा। इसीलिए इसका नाम रखा गया है क्या? साइटोकाइनिन। साइटोकाइनेसिस से रिलेटेड है। क्लियर है? क्लियर है बेटा? अगर ये क्लियर है तो देखते हैं आगे हम इसके कुछ फंक्शन। चलिए फंक्शन की बात करते हैं हम, किसके फंक्शन की? साइटोकाइनिन के फंक्शन की बात करते हैं। तो हमारा तो पहला ही फंक्शन है क्या? Cell division. पौधे के किसी भी भाग में सेल डिवीजन, पौधे के किसी भी भाग में सेल डिवीजन, किसी भी भाग में अगर क्या करना होगा, सेल डिवीजन करना होगा, सेल डिवीजन करके उसकी वृद्धि करनी होगी, तो क्या होगा वहां पर, वहां पर साइटोकाइनिन हार्मोन काम करेगा। ठीक है बेटा, क्या करेगा? साइटोकाइनिन हार्मोन काम करेगा। ठीक, लेटरल सूट ग्रोथ मतलब पार्श्व, पार्श्व प्ररोह में वृद्धि कराने में मदद करता है, पार्श्व प्ररोह में वृद्धि करने में मदद, वृद्धि करने में मदद करता है। ठीक है, अगर लंबाई बढ़ाना है तो ऑक्सिन, और अगर चौड़ाई बढ़ाना है तो कौन कम का, काम कर रहा है? साइटोकाइनिन काम कर रहा है। ठीक है, चलिए अब प्रोडक्शन ऑफ न्यू लीफ, जैसा कि हमने बोला कि इसका काम ही क्या है, क्या है साइटोकाइनिन का, कि ये कोशिका विभाजन कर रहा है, तो जहां पर भी वृद्धि करना होगा, अब नई पत्ती आकार में बढ़ेगी, नई पत्ती का निर्माण होगा, तो क्या नई पत्तियों का निर्माण, क्या नई पत्तियों का निर्माण, पत्तियों का निर्माण, ये भी किसकी वजह से होता है बेटा? नई पत्तियों का निर्माण किसकी वजह से होगा? साइटोकाइनिन की वजह से। फिर क्या है? एडवेंशियस रूट ग्रोथ, अपस्थानिक जो जड़ है, क्या अपस्थानिक जड़ की वृद्धि, अपस्थानिक जड़ की वृद्धि। ठीक है, अपस्थानिक जड़ों का मतलब जो जड़ें हैं उनका उत्पादन करने का काम किसने किया था बेटा? ऑक्सिन ने किया था। जो अपस्थानिक जड़ें थी कहाँ से निकल रही थी? तने में से निकल रही थी। हमने देखे थे गुलाब का पौधा, उसमें से कटिंग किया हमने, और कटिंग करने के बाद में उसमें से जड़ें निकालना था, तो हमने क्या किया? ऑक्सिन हार्मोन का छिड़काव किए। अगर उसमें से जड़ें निकाल <clears throat> अगर उसमें से जड़ें निकालना है बेटा तो क्या होगा? <coughs> सॉरी। <coughs> अगर उसमें से जड़ें निकालना है तो जड़ें निकालने के लिए, रूटिंग करने के लिए कौन काम करेगा? ऑक्सिन हार्मोन। लेकिन उन जड़ों की अगर वृद्धि करना है हमको तो उसमें काम कौन करेगा? साइटोकाइनिन हार्मोन। जड़ों की वृद्धि करना है तो कौन काम करेगा? Cytokinin hormone. तो अपस्थानिक जड़ की वृद्धि करने में मदद करता है। फिर क्या करता है? प्रोड्यूस क्लोरोप्लास्ट इन लीव्स। क्योंकि अभी अभी पत्तियों का निर्माण हो रहा है, नई नई पत्तियां बन रही है, तो इनको क्या चाहिए? आगे चल के फोटोसिंथेसिस करना, और फोटोसिंथेसिस करने के लिए बेटा इनको बहुत इंपॉर्टेंट है कौन? क्लोरोप्लास्ट। क्लियर है? तो क्लोरोप्लास्ट का उत्पादन किनमें? पत्तियों में। किसमें? पत्तियों में। किसका? क्लोरोप्लास्ट। किसका? क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट का जो है निर्माण करवाना, ये भी किसका काम है? निर्माण करना, ये भी किसका काम है बेटा? साइटोकाइनिन इसमें भी मदद करता है। पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट के निर्माण में मदद करता है कौन? साइटोकाइनिन। क्योंकि यहाँ पर भी क्या है? सेल डिवीजन की जरूरत है। जहां भी सेल डिवीजन की जरूरत होगी वहां पर सिर्फ किसके अलावा? प्ररोह शीर्ष के अलावा जहां पर भी सेल डिवीजन की जरूरत होगी तो बच्चा वहां पर क्या होने वाला है? साइटोकाइनिन हार्मोन होने वाला है। ये बिल्कुल आपके दिमाग में फिट हो जाना चाहिए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्या है? एपिकल डोमिनेंसी, डोमिनेंसी जो है उसको इनहिबिट करने का काम करता है। एपिकल डोमिनेंसी को जो शीर्षस्थ प्राधान्यता है, क्या? शीर्षस्थ प्राधान्यता, शीर्षस्थ प्राधान्यता से छुटकारा, शीर्षस्थ प्राधान्य, प्राधान्यता से छुटकारा दिलाने का काम करता है कौन? दिलाने का काम करता है कौन? साइटोकाइनिन। जैसे कि शीर्ष की वृद्धि करना है, अगर प्ररोह शीर्ष की वृद्धि करना है तो ऑक्सिन। अगर हमने प्ररोह शीर्ष को हटा दिए तो उसकी पार्श्व शाखाएं बढ़ने लगेंगी। तो पार्श्व शाखाओं को बढ़ाने में अब कौन मदद करेगा? साइटोकाइनिन। ये एक दूसरे के साथ में काम कर रहे हैं ना। तो साइटोकाइनिन क्या करेगा? पार्श्व शाखाओं की वृद्धि करने का काम करेगा और शीर्षस्थ प्राधान्यता को खत्म करने का काम करेगा। कुछ पौधे ऐसे होते हैं, जैसे आम का पौधा की बात करें तो आम का पौधा सीधा सीधा नहीं जा सकता, उसको क्या करना है? चौड़ाई बढ़ाना है, उसकी चौड़ाई बढ़ेगी ही बढ़ेगी, लेकिन हम उसको ऐसा भी नहीं कर सकते कि उसके शीर्ष को काट दे। तो उस समय में क्या किया जाता है, अगर, अगर क्या करें, ऑक्सीन और साइटोकाइनिन, क्या ऑक्सीन एंड साइटोकाइनिन दोनों अगर एक साथ डाल दिया जाए बेटा, तो ऑक्सीन के प्रभाव को खत्म कर देता है कौन? साइटोकाइनिन। और क्या करता है? पार्श्व शाखाओं में वृद्धि को प्रेरित करने लगता है। ठीक है, तो ये क्या काम कर रहा है? शीर्षस्थ प्राधान्यता को छुट, से छुटकारा दिलाने का काम करता है। फिर क्या है? न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म। क्या? न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म। न्यूट्रिएंट का क्या कर रहा है? न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म। न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म नहीं बेटा, ये क्या हो जाएगा? कुछ गड़बड़ है, न्यूट्रिएंट मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, एक सेकेंड।
इसमें कुछ गड़बड़ी है ना, ये हो जाएगा न्यूट्रिएंट मोबिलाइजिंग। क्या हो जाएगा इसका, एक सेकेंड, मोबिलाइजिंग मतलब जो पोषक पदार्थ है, पोषक पदार्थ के परिवहन में मदद करता है। पोषक पदार्थ के परिवहन का भी कार्य कौन करेगा बेटा, कौन करेगा? पोषक पदार्थों के परिवहन में मदद करेगा कौन? साइटोकाइनिन। और लास्ट है आपका क्या, लीफ सेंसेस, क्या सेनेशन, लीफ सेनेशन मतलब चूंकि ये कोशिका विभाजन कर रहा है, नई नई कोशिकाएं बना रहा है। क्या कर रहा है? कोशिका विभाजन कर रहा है, नई नई कोशिकाएं बना रहा है। अब जब नई कोशिका बनेगी तो ये जो पत्ती है, ये जो पत्ती लगी हुई है यहाँ पर, क्या है, जो पत्ती लगी हुई है बेटा, ये पत्ती जो लगी हुई है यहाँ पर, ये पत्ती क्या करेगी, इसके अंदर भी सेल डिवीजन हो रहा है, क्योंकि पत्ती में भी सेल डिवीजन हो रहा है, हम देख रहे हैं। तो पत्ती जब नई नई बन रही है तो ये पत्ती सेल डिवीजन करते करते क्या हो जाएगी, इसमें नई नई सेल बनते हुए चलेंगी। क्या होंगी, न्यू सेल्स बनते हुए चलेंगी। अब जब न्यू सेल्स इसमें बनते हुए चलेंगी तो ये पत्ती गिरेगी नहीं, क्या नहीं होगी, ये पत्ती गिरेगी नहीं। तो इस पत्ती के गिरने, क्या इस पत्ती की गिरने को रोकता है कौन, पत्ती के गिरने को कौन रोकता है बेटा, साइटोकाइनिन। पत्ती के गिरने को रोकने का मतलब क्या है कि इसको वृद्धावस्था तक पहुंचने से बचाता है। क्या करता है ये, जरावस्था को रोकने का काम करता है। क्या करता है, जरावस्था तक पत्ती के पहुंचने में देरी करता है, पत्ती के पहुंचने में देरी करता है, जिससे क्या होता है, पत्ती लंबे समय तक पौधे से लगी होती है, जिससे पत्ती क्या होती है, लंबे समय तक लगी होती है, पत्ती गिरती नहीं है। तो लीफ सेंसेशन का मतलब क्या होता है, पत्तियों की जरावस्था। तो पत्तियों की जरावस्था को कम करने का काम भी कौन करता है बेटा, साइटोकाइनिन करता है। ठीक है, अब इनके एक बार रिवाइज करते हैं हम लोग। सबसे पहला काम क्या है, सेल डिवीजन करना। दूसरी चीज कहाँ पर पाया जाएगा, अगर लीफ, नई लीफ का बना, लीफ बनाना है तो वहां पर क्या होगा, साइटोकाइनिन होगा। अगर पार्श्व कलिकाओं की वृद्धि करना है तो साइटी, साइटोकाइनिन होगा। नया फ्रूट का निर्माण करना है तो साइटोकाइनिन होगा। फिर क्या होगा, अगर मान लो किसी पत्ती, किसी पत्ती को गिरने से रोकना है तो भी क्या हो जाएगा, मतलब उसकी जरावस्था को, जरावस्था तक पहुंचने से रोकना है हमको, जरावस्था मतलब उसकी वृद्धावस्था तक हमको जाने नहीं देना है जिससे पत्ती गिर जाए, तो उसमें भी मदद कौन करेगा आपका, साइटोकाइनिन हार्मोन करेगा। शीर्षस्थ प्राधान्यता से छुटकारा दिलाता है जिससे पार्श्वकलिकाओं की वृद्धि होती है और पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट का निर्माण करता है कौन, पत्तियों में क्लोरोप्लास्ट का निर्माण करता है साइटोकाइनिन। इसके अलावा ये काम क्या करता है बेटा, इसके अलावा ये काम करता है जड़ों की लंबाई में वृद्धि करने का। जड़ें जब वृद्धि करेंगी अपस्थानिक जड़ें तो किसकी वजह से करेंगी? ये साइटोकाइनिन हार्मोन की वजह से करेंगी। किसकी वजह से करेंगी बेटा? साइटोकाइनिन हार्मोन की वजह से करेंगी। ठीक है, आई होप कि आपको जो आपका ऑक्सीन और साइटोकाइनिन है, ये जो दोनों है एक दूसरे के साथ में काम करते हैं, दोनों सेल डिवीजन में मदद करते हैं अलग-अलग जगह पर, तो ये दोनों आपको हार्मोन समझ में आए होंगे और इसके फंक्शन समझ में आए होंगे। बेटा ये सब लर्न करने वाली चीजें हैं ना, ये क्या है, सारी की सारी लर्न करने वाली चीजें हैं। आपको इनको समझना तो है ही, लेकिन आपको इसमें ज्यादा याद करना पड़ेगा, क्योंकि इनमें डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है हार्मोन से कि ये फला निम्न में से कौन सा हार्मोन पूछ लेगा आपको कि निम्न में से कौन सा हार्मोन शीर्षस्थ प्रधानता दर्शाता है, या फिर कौन सा हार्मोन सेल डिवीजन करता है। अगर सेल डिवीजन वाली बारी बात आएगी कौन सा हार्मोन सेल डिवीजन में मदद करता है, तो पहला ऑप्शन आएगा आपका क्या, साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन सही होगा। तो इस तरीके से आपके बहुत सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं। तो आपको क्या करना है बेटा, इनको लर्न करना है। इनको क्या करना है, लर्न करना है ऑक्सीन के एट फंक्शन एंड साइटोकाइनिन के एट फंक्शन। टोटल, टोटल कितने, सिक्सटीन फंक्शन याद करना है आपको ऑक्सीन और साइटोकाइनिन के। तो आई होप कि आप लर्न कर पाएंगे। जब बार-बार पढ़ेंगे बेटा तो आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो आप लोगों से आशा है, मुझे आशा है कि आप क्या करेंगे, इनको बार-बार पढ़ेंगे और आपको ये याद हो जाएगा और आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बना पाएंगे। ठीक है, तो चलिए आज का लेक्चर हम यहीं कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बाकी जो हमारे हार्मोन्स बचे हुए हैं उनको नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे बेटा। तो आज की क्लास यहीं कंप्लीट करते हैं। I hope कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी और आपको क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। ठीक है, और अगर आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए, आगे सारी वीडियो आपको मिले और आपको इसका नोटिफिकेशन भी मिलते रहे, इसके लिए आपको क्या करना है, Inspireacademy Balaghat के चैनल को सब्सक्राइब करना है। ठीक है, चलिए take care, bye bye, have a nice day, thank you.